अर्थिंग कराना बहुत जरूरी है कि अर्थिंग से में क्या फायदा होता है कि अर्थिंग कैसे जाती है वोगैर हुआरो बहुत सारी वब हमेरे दिमार के उते अंगे ल्ते रहते है तो चलिए आध में आपको सब पुप्भ बताओंगा इस तब बहा इस तब आपको समझांगा अर्थिंग कैसे की जाती है और तिक क्यों क्या फायदे होते हैं अर्फिंग से अर्फिंग ना होने से हमारे क्या क्या हो सकती है जो कि आप सब देख सकते हैं यह हमरें और द्द्रांना चुरूप है थोड़ा साम पहले मैनृट गड़ा करेंगे फिर इसके बाद बीकला जिन दिल का फाइप है भोबाला नीली पट्टी का पाइप है अर्थिंग के लिए यह पाइप होता ही हो जोता है वीजी च्विज़ में देखू हमने पूल कर रखा ताके नहीं बराबर पाइप के अंदर जाती रहे है और यह हमने पुगी से अर्थिंग का होल करना हमारी भोगी है और जिससे हम कर रहे है इस से होल बड़ा करके बारा इंची को घड़ा करेंगे तो चलिए हम गड़ा कर लेते हैं पहले फिर इसके बाद इसमें कि मैट्रियल डालेंगे और आपको बताएंगे कैसे डाला जाता है कि यह बोगी है यह पाइप के मिने बोगी बनवा रखी है कि नॉर्मली मार्गेट में आपको मिल जाएगी जहां इलिक्तों का समान भीकता हो काम होता हो वह आया बनवा सकते हो इसमें हमारा गड्या कंप्रीट हो गया है और इसमें हमने अर्धी की पाइप डाल दी है और इसके बाद हम इसमें नमक कोईला डाल रहे हैं यह कोईली की परत बना रहे हैं अब इसमें एक परत नमक का डालेंगे यह देखो नमक का एक परत बना दिया फिर कोईला डाला फिर नमक भर देंगे इसके उपर अब इसके उपर जो भी आसपास मिट्टी है जब भर देंगे हम इसके बाद हम इसके आसपास एक अर्थिंग पिट रख देंगे उसके उपर कबर लगा देंगे और इसमें से एक तार निकालके हमारे घर में जो DV लगी हुई है जहां भी हमारे घर की हर सारे अर्थिंग के तार आया है मुहां ले जाके connect कर देंगे हमारी अर्थिंग हो गई तो आपके घर की अर्थिंग होनी चाहिए कभी कभी अक्सर ऐसा देखते हैं कि हम पंखा चलाते हैं तो हमें करेंट मार देता है आपके और अगर के घर के अरठिं नहीं है मिए अगर आपके घर की अरठिंग होती तो करेंटus नहीं सबस पिटा बहुद बढ़ी झाल झाल